हेलो दोस्तों, Aeshu study gyaan में आपका स्वागत है। आज हम जयपुर जिला दर्शन का पांचवा भाग करेंगे। उसमें पढ़ेंगे हम जयपुर के दर्शनीय स्थल और जयपुर के प्रमुख विश्वविद्यालय। तो वीडियो को ध्यान से देखना। चलिए करते हैं शुरू। जयपुर के दर्शनीय स्थल या जयपुर के पर्यटन स्थल। सबसे पहले करते हैं हम हवा महल। पांच मंजिले हवा महल का निर्माण सत्रह सौ निन्यानवे में जयपुर के महाराजा सवाई प्रताप सिंह द्वारा लाल एवं गुलाबी पत्थर से करवाया गया था। कर्नल जेम्स टोड ने इसकी आकृति कृष्ण भगवान के मुकुट के समान होना बताया। हवा महल के वास्तुकार लालचंद उस्ताद थे। हवा महल में कुल नौ सौ तिरपन खिड़कियां और तीन सौ पैंसठ झरोखे हैं। हवा महल की पांच मंजिलों के नाम शरद मंदिर, रतन मंदिर, विचित्र मंदिर, प्रकाश मंदिर और हवा मंदिर है। अब आता है सिटी पैलेस या चंद्र महल। सात मंजिले सिटी पैलेस या चंद्र महल का निर्माण सत्रह सौ उनतीस से बत्तीस के बीच सवाई जयसिंह द्वारा वास्तुकार विद्याधर भट्टाचार्य के निर्देशन में करवाया गया था। सिटी पैलेस के पूर्व के मुख्य द्वार को सिरा ड्योढ़ी कहते हैं तथा इसका प्रथम तल सुख निवास महल कहलाता है। सिटी पैलेस जयपुर राज परिवार का निवास स्थान था। सिटी पैलेस में विश्व के सबसे बड़े चांदी के दो पात्र रखे गए हैं जो Guinness book of world record में शामिल हैं। मुबारक महल जयपुर के सिटी पैलेस में स्थित है। अब आता है जल महल। मानसागर झील में स्थित जल महल के निर्माण का श्रेय सवाई जयसिंह को दिया जाता है। ऐसा माना जाता है कि सवाई जयसिंह ने अश्वमेध यज्ञ में आमंत्रित ब्राह्मणों के भोजन एवं विश्राम की व्यवस्था इसी जल महल में करवाई थी। अब आता है आमेर का महल। इसका निर्माण कछवाहा राजा राम सिंह द्वारा पंद्रह सौ बानवे में हिंदू मुस्लिम शैली में करवाया था। यहाँ पर शीश महल, जगत शिरोमणि मंदिर, शिला माता का मंदिर आदि प्रसिद्ध दर्शनीय स्थल हैं। अब आता है जंतर मंत्र वेधशाला। जंतर मंत्र वेधशाला का निर्माण सत्रह सौ अट्ठाईस से लेकर सत्रह सौ अड़तीस के बीच सवाई जयसिंह द्वारा करवाया गया था। जंतर मंत्र वेधशाला पांच वेधशालाओं में सबसे बड़ी है। अन्य चार वेधशालाएं दिल्ली, उज्जैन, वाराणसी और मथुरा में हैं। जंतर मंत्र वेधशाला को दो हज़ार दस में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज, जिसको विश्व विरासत भी बोलते हैं, की कल्चरल श्रेणी की सूची में शामिल किया गया। अब आता है शीश महल। इसका निर्माण मिर्जा राजा जयसिंह द्वारा आमेर के किले में करवाया गया था। इसे दीवान ए खास भी कहा जाता है। महाकवि बिहारी ने इसे दर्पण धाम कहा है। अब आते हैं जयपुर के अन्य ऐतिहासिक एवं पर्यटन स्थल। तो चलो करते हैं। Albert Hall museum, Moti Dungri, Sarvatobhadra Mahal, Panna Meena की बावड़ी जो आमेर में है, सामोद महल, स्टैच्यू सर्किल, मोती डूंगरी, जमवा रामगढ़ बांध, महाकवि बिहारी का महल आमेर में है। जय निवास उद्यान, प्रीतम निवास, माधव निवास, मुबारक महल, सवाई मानसिंह संग्रहालय, गैटोर की छतरियाँ, महारानी की छतरी, संघी जी के जैन मंदिर, सॉल्ट म्यूजियम, विज्ञान उद्यान, मुगल गेट, आनंद पोल जो हवा महल है, केसर क्यारी, भारमल की छतरियाँ, रघुनाथ मंदिर जो जमवारामगढ़ में है, छप्परवाड़ा बांध, विराटनगर आदि। ये हो गए जयपुर के अन्य ऐतिहासिक और पर्यटन स्थल कंप्लीट। अब हम पढ़ेंगे जयपुर के विश्वविद्यालय के बारे में। जयपुर में कौन कौन से प्रमुख विश्वविद्यालय हैं, तो चलिए करते हैं। तो सबसे पहले करेंगे हम राजस्थान विश्वविद्यालय। राजस्थान विश्वविद्यालय की स्थापना 8 जून उन्नीस सौ सैंतालीस में राजपूताना विश्वविद्यालय के रूप में की गई थी। यह राजस्थान का प्रथम विश्वविद्यालय है। इसमें राजस्थान अध्ययन केंद्र स्थित है। आता है होम्योपैथिक विश्वविद्यालय, इसकी स्थापना 2006-7 में की गई थी। अब आता है जगत गुरु रामानंद संस्कृत विश्वविद्यालय। इस विश्वविद्यालय का निर्माण त्रिवेणी धाम के नारायण दास जी के सहयोग से जयपुर के मंदाऊ गांव में 6 फरवरी 2002 में किया गया था। यह राजस्थान का प्रथम संस्कृत विश्वविद्यालय है। अब आता है राजस्थान स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय। इसकी स्थापना 8 दिसंबर 2005 में की गई थी। यह राजस्थान का प्रथम मेडिकल विश्वविद्यालय है। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद, और वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।